वैज्ञानिकों ने एक अनोखे ग्रह की खोज की है। यह अपने सूर्य की परिक्रमा अंडाकार तरीके से कर रहा है। इसके कारण यह कभी अपने तारे के पास होता है तो कभी दूर हो जाता है। इसकी वजह से इस ग्रह का तापमान कभी बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है तो कभी बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। वैज्ञानिकों का मानना है कि यहाँ एक अलग दुनिया दिखाई दे सकती है। वैज्ञानिकों के मुताबिक इस ग्रह का नाम टी आई सी चौबीस करोड़ बारह लाख उनचास हजार पाँच सौ तीस बी है। आपको बता दें कि यह ग्रह पृथ्वी से करीब 1100 प्रकाश वर्ष दूर स्थित है, जहां यह एक तारे का चक्कर लगा रहा है। यह तारा एक बाइनरी युग्म में से एक है, जिसकी वजह से ग्रह प्राथमिक तारे का चक्कर लगाता है तो वही प्राथमिक तारा दूसरे तारों का चक्कर लगाता है। बुधवार को नेचर जर्नल में एक अध्ययन प्रकाशित किया गया है, जिसमें शोधकर्ताओं की तरफ से बताया गया है कि दो सितारों के संबंध में होने की वजह से गर्म बृहस्पति बन सकता है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि वैज्ञानिकों ने अभी तक 5000 से अधिक ग्रहों की खोज कर ली है और इनमें से 300 से लेकर 500 तक गर्म बृहस्पति ग्रह है। बृहस्पति जैसा विशाल गैसीय पिंड होने की वजह से गर्म बृहस्पति ग्रह कहा जाता है। यह अपने सितारों की बेहद ही नजदीक परिक्रमा करते हैं, जिससे झुलसा देने वाले तापमान तक गर्म होता है। हमारे सौरमंडल के बृहस्पति ग्रह को सूर्य की चारों तरफ एक परिक्रमा पूरी करने में पृथ्वी के 4000 दिन लगते हैं, जबकि गर्म बृहस्पति सिर्फ कुछ ही दिनों में अपने सितारों की एक कक्षा पूरी कर लेते हैं। वैज्ञानिकों के मुताबिक बड़े ग्रह दूर से अपने तारे की परिक्रमा की शुरुआत कर देते हैं, लेकिन समय के साथ पास आ जाते हैं। वैज्ञानिकों का सवाल है कि आखिर इतने विशाल ग्रह अपने सितारों के करीब कैसे आ सकते हैं, जो बुध और हमारे सूर्य के बीच की दूरी से भी कम है।